हातरस में हुए दर्दनाक हाथसे के मुख्या आरूपी और भूले बाबा के राइट हैंड देव प्रकाश मधुकर पर शिकंजा कसलिया है दिल्ली के नजब गर्ड से गिरफतारी के बाद पुलिस ने मधुकर को कोट में पेश किया जहां मुख्य न्याइक मजिस्ट्रेट हातरस ने आरूपी देव प्रकाश मधुकर को 14 दिन के रिमांट पर भेश दिया है रिमांट के दोरान पुलिस मधुकर से सक्थ पूश्टाच करेगी और घटना के लिए जमेदार लुकों तक पहुँशने की कोशिश करेगी आपको बता दे हातरस में भगदर की घटना में अब तक 121 लोगों की मौत हो गई है और इस घटना के मुख्य आरूपी देव प्रकाश मधुकर को हातरस पुलिस की SOG टीम ने डिली के नजबगर इलाके से गिरफतार किया था हातरस SP ने प्रेस कॉन्फरेंस करके बताया कि देव प्रकाश मधुकर मुख्य आयूजक था और इस कारिक्रम की पर्मीशन उन्होंने ही ली थी इसके साथ ही फंड रेजर के रूप में इसकी भूमिका है और मधुकर मन्रेगा का जूनियर इंजिनियर था पूश्टाश में ये भी पता चला है कि कुछ समय पहले कुछ राशनितिक दलों की और से इन्हें संपर्क किया गया था फंड एकठा करने के संबंध में गहनता से जांच की जा रही है कि कहीं किसी तरह के कारिक्रम में इनके सिंसाधन किसी राश्णितिक पार्टी के द्वारा पोशित तो नहीं किये जा रहे हैं अब तक की पूश्ता से ऐसा प्रेवित हो रहा है कि कोई राश्नितिक दिल अपने राश्नितिक और नीजी स्वार्थ के लिए इनसे जुड़ रहा है पुलिस अब देवप्रकाश मधुकर के खातूं की जांच करेगी मुख्या रोपी और कारक्रम के आयुजक देवप्रकाश मधुकर और दो अन्या रोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है इसे पहले छे आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका था वहें हात्रस हाथसे को लेकर नयाएक आयुक की टीम घटना इस्थल पर पहुंची और इस तोरान प्रजेश कुमार शिर्वास्तव ने कहा है कि हमने पूरे घटना इस्थल का निरिक्षन किया है और हमने सब कुछ नोट कर लिया है है यूनिफॉर्म दी जा रही है तो फंडिंग आख हांसे रही है जो डोनर्स की लिस्ट है उसको उसका संकलन करा जा रहा है कर विभाग के साथ भी हम लोग पत्राचार कर रहे हैं और इसमें एक व्रेट रेचना है और जो भी इसमें दोशियों उसको बक्षा नहीं जाए है तो इसके पास पैसा आ कहां से रहा है तो कहीं ना कहीं ऐसा प्रतीत हो रहा है कोई ना कोई पॉल्टिकल दल दोरा कहीं ना कहीं इनको फंडिंग हो रही है